पीएम ने जो कुछ कहा उस पर सांसद महोदय हमने सुना दिया देश को कि पीएम ने आज ये संदेश दिया। अब आप ये बताइए कि क्या खुद पीएम कर्नाटक में, आपके अध्यक्ष कर्नाटक में, यूपी के मुख्यमंत्री कर्नाटक में, चुनाव से क्या रिश्ता है इसका?
देखिए, समस्या क्या है कि ये सौवां एपिसोड है मन की बात का। जब प्रधानमंत्री जी ने सत्ता की बागडोर संभाली थी तो सिर्फ सत्ता के लिए नहीं थी, वो देश के जनमानस के अंदर दूर दूर तक छुपे हुए कौन से बिंदु हैं उनको संवेदना के साथ देखने और समझने के लिए था। इसीलिए जब मोदी जी ने सत्ता संभाली तो शासक भाव नहीं, कभी सेवक का भाव, कभी अभिभावक का भाव। अब मुझे लगता है उन लोगों के जिनके माइंड के कॉन्सेप्ट में ये चीजें नहीं हैं, वो कहां इस बात को समझेंगे कि आकर चुनाव से जोड़ने लगे। मैं एक सिंपल सी बात कहता हूं, ये मन की बात है ना, मन का कोई अंग्रेजी शब्द नहीं है। तो जिन लोगों ने विदेश की आयातित मानसिकता के अनुसार राजनीति समझी है, उनके लिए मन का समझना ही असंभव है। वो जनमानस तो कहते हैं भारत के मन को कभी नहीं समझते थे, परंतु जैसे आपने कहा भी, चाहे सेल्फी विद डॉटर हो, आज ही देखिए, चाहे वो मणिपुर के उस कोने में बैठी हुई विजया शांति हो जो कि कमल की डंडी से फाइबर से कपड़े बनाने वाली हो, या तमिलनाडु की वो महिलाएं, बीस हजार महिलाओं ने मिलकर एक नदी को दोबारा जागृत कर दिया हो, क्या ये सब राष्ट्र नहीं है? भारत का वास्तविक राष्ट्र ये है। इसीलिए मैं एक पंक्ति में कहना चाहूंगा, जो इसको चुनाव से देखना चाहते हैं उनको मन की समझ है न राष्ट्र की समझ है। मोदी जी के आने से पहले क्या था, हम लोग थोड़े समय सत्ता में रहे, बल्कि हम लोग उस जमाने में जब सत्ता में नहीं आए थे तो क्या कहते थे, न संयम न गौरव न एक आत्मता है, भरी है अभी तक मनों में गुलामी, मन में गुलामी भरी है। वही राग अंग्रेजियत का पुराना, सुनाते बड़े लोग नामी गिरामी, और प्रजातंत्र की धार उतरी गगन से, मगर नीर जन सागरों तक न पहुंचा, उगा सूर्य कैसा कहो मुक्ति का ये उजाला करोड़ों घरों तक न पहुंचा।
क्या कांग्रेस ने गुलामी मानसिकता इस देश में थोपी जो वो कहना चाह रहे हैं? और पीएम राजनीतिक बातें नहीं करते हैं मन की बात में, क्या आपको भी नहीं लगता सेल्फी विद डॉटर्स के साथ आप लोगों को भी जुड़ना चाहिए?
देखिए, आपके सवाल के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा है, इन्होंने कहा कि गुलामी मानसिकता, तो जहां तक मेरी जानकारी है और अभी तक इनकी कृपा से इतिहास में जो वो पन्ने नहीं बदले गए हैं जिसमें ये बताया गया है कि कांग्रेस पार्टी ने लगातार इस देश में अंग्रेजों के खिलाफ ऐसा संघर्ष किया कि उन्हें सिर्फ ना ये देश छोड़ना पड़ा, भारत को एक ऐसा संविधान मिला। पांच हजार साल के इतिहास में कभी ऐसी पुस्तक नहीं लिखी गई जिसने मनुष्य को मनुष्य से बराबर माना हो, जिसने स्त्री को पुरुष से बराबर माना हो, जिसने जाति, क्षेत्र, धर्म, नस्ल, रंग सब भेद को मिटाकर कहा गया, कहा हो कि ये नागरिक हैं और सब नागरिक बराबर हैं। इसके पहले कभी नहीं हुआ। और आप कह रहे हैं कि गुलामी की मानसिकता, गुलामी की मानसिकता तो वो थी जब अंग्रेज इस देश पे शासन करते थे तो आरएसएस वाले उनके साथ खड़े होकर उनकी सेना के लिए भर्ती करवाते थे। और दूसरा पहलू, उस पर मैं बहुत विस्तार से नहीं जाना चाहता क्योंकि सुधांशु जी ने एक जुमला बोल दिया, लेकिन जब आप जी, इसीलिए मैं मन की बात पे कहना चाहता हूं, ज्यादा महत्वपूर्ण है।
हम्म। मन की बात पे दो लाइन बोल दीजिए। हाँ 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 हाँ।
देश के प्रधानमंत्री जब कहते हैं तो बतौर विपक्ष हमें बहुत गंभीरता से सुनना चाहिए, पूरे देश को सुनना चाहिए। लेकिन जब वो सेल्फी विद डॉटर की बात करते हैं तो मेरा मन तड़प उठता है कि दो किलोमीटर दूर महिला पहलवान बैठी हुई हैं कि एक सांसद को गिरफ्तार करो, उसने बलात्कार किया है, और मन की बात पे उसका जिक्र नहीं होता है। ये क्या है? ये कैसी मन की बात है? ये मन की बात नहीं है, ये मनमानी की बात है। इस देश की महिलाएं, वो पहलवान जिन्होंने इस देश के लिए मेडल जीता, जिन्होंने इस देश का गौरव बढ़ाया, प्रधानमंत्री ने उनका स्वागत किया था, वो तीन महीने पहले भी धरने पर बैठी थी और आज भी बैठी हुई हैं। उनकी एफआईआर तब लिखी जाती है जब सुप्रीम कोर्ट हस्तक्षेप करता है। इससे ज्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती। और मन की बात में अगर यह पीड़ा नहीं है तो फिर गंभीरता से सोचने की जरूरत।
सुधांशु जी एक जवाब इस पर, <clears throat> एक जवाब इस पर।
अभी जो इन्होंने जहाँ से शुरुआत की वहीं से बात साफ हो गई कि पाँच हजार साल में पहली बार हमें बराबरी दी गई। यही गुलामी की मानसिकता है। आप कहते हैं महिलाओं को बराबरी नहीं दी गई। मैं चुनौती से पूछता हूँ, ये बताइए, रानी लक्ष्मीबाई, रानी अहिल्याबाई होलकर, कित्तूर की रानी चिन्नमा, रानी दुर्गावती और चौथी शताब्दी में प्रभावती गुप्त, बताइए कोई यूरोप में हुई हो जिसने तलवार लेकर लड़ाई लड़ी हो? बताइए कोई। और पूरी बात होने दीजिए, पूरी बात होने दीजिए।
सुधांशु जी, हाँ ठीक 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 ठीक,
सुनिए, दुनिया में जितने भी ग्रंथ हैं उनमें से कभी किसी को महिला को बोलने का अधिकार रहा है? यहाँ बीस बाईस विदुषी महिला हुई है वैदिक काल से लेके गार्गी, अपाला, लोपमुद्रा, मैत्रेयी, क्या बात करते हैं। यही है, भरी है अभी तक मनों में गुलामी। मैंने कहा वही भरी है अभी तक मनों में गुलामी, वही राग अंग्रेजियत का सुनाते बड़े लोग नामी गिरामी।
अनुराग जी छोटा सा जवाब।
नहीं मेरा जवाब एक लाइन में, बस एक बहुत छोटा जवाब।
हाँ हाँ हाँ।
मैंने कहा और बात समझने को तैयार नहीं, मैंने कहा वैधानिक रूप से बताइए, आपने जितने लोगों का नाम लिया मैं उनका सम्मान करता हूँ। वैधानिक रूप से स्त्री और पुरुष की बराबरी के लिए कोई पुस्तक लिखी गई हो, वैधानिक मतलब कानून। इस देश में कोड़े पड़ते थे, स्त्रियों को सती कर दिया जाता था, कौन सा कानून था? आप क्या बात करते हैं? आप इस तरह के नाम फिलोसफर्स के, हमारी वीरांगनाओं का नाम लेकर आप ये बताना चाहते हैं कि नागरिक थे, लोकतंत्र तक नहीं था, नागरिकता की बात करते हैं, राजा और प्रजा के संबंधों को आप गौरवपूर्ण बात करते हैं। और यह संयोग नहीं है कि जितने रियासतें थी उस समय अंग्रेजों के साथ, वही आपके जितने आरएसएस का पूरा अभियान था उसका संरक्षण करते थे। और यही वजह है आप असली बात का जवाब नहीं दे रहे हैं। उस आजादी की लड़ाई में आप कहां थे?
ओहो ओहो, अच्छा ये बताइए,
कहां थे आजादी की लड़ाई में? कहां थे आजादी की लड़ाई में
सुधांशु जी
अरे सुनिए, आजादी
बताइए?
अच्छा सुनिए, ये सब मत बताइए, ये बताइए 2022-23 का बताइए, छोड़िए हो गया।
की लड़ाई में ये बताइए, सुनिए, मैं तो शुरू वहाँ से किए थे ना, ये
लक्ष्मीबाई में आपका कोई
नहीं
पीछे मत
योगदान नहीं था,
नहीं,
जाइए।
लक्ष्मीबाई में आपका कोई योगदान नहीं था।
सुनिए सुनिए
सुनिए,
लक्ष्मीबाई में
सुनिए,
नहीं नहीं नहीं, लक्ष्मीबाई में आपका क्या योगदान था? नहीं नहीं, लक्ष्मीबाई जी में आपका क्या योगदान था जरा बताइए।
अच्छा सुनिए, मैं नहीं कह रहा हूँ, देश के योगदान पे हम।
तो फिर कहा कि ये, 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 ये कर रहे हो इधर उधर,
केवल।
नहीं, आप
कमाल कर रहे हो, ये, ये, ये कर रहे हो। मैंने कमाल आपसे पूछा जा रहा है 2022-23 में लोग परेशान हैं, उनके बारे में बात कीजिए, तो आप इतिहास पढ़ा रहे हो, वो सबको पता है लक्ष्मीबाई क्या थी।
महिला पहलवानों की बात नहीं होगी, लक्ष्मीबाई के नाम पर।
भाई मुझे लगता है ये anurag bhadauria जी को
कमाल की बात करते हैं लोग भी। अरे जो आपने वादा किया था,
ठीक है, एक
सुनाई कम पड़ता है क्या?
सुनिए, अब, अब मैं अपनी बात
बार वो जवाब दे ले, फिर आपके पास
भदौरिया जी आपको
नहीं, नहीं सुनाई दिए गया,
आएँगे।
सुनाई कम पड़ता है क्या?
दिया गया सुनाई,
आपके बगल वाले ने पांच
अनुराग जी
सुनाई माहौल बना रहे हो, माहौल।
हजार शब्द बोला, पांच हजार शब्द इन्होंने
आप जनता का, जनता का
हाँ, मैं फिर
बोला,
आप
कह रहा हूं, कोई
इन्होंने बोला भाई।
ताली बजवाने के लिए माहौल बनाना चाहते हो, बस
वैधानिक किताब बता दीजिए।
अच्छा चलिए अब आज की बात
इतना। अब
ठीक है, आज
करते
मैं अपनी बात कर लूं,
जवाब
हैं, अब आज की
अब मैं जवाब
दे दे, उसके बाद आ
बात करते हैं।
दे दूं, अभी सुन लीजिए,
अब सुनिए, अब आज की
एक बार वो
हमें
बात,
जवाब दे दे।
सुनिए, सुनिए, आज की बात सुनिए।
अब आपने पूछा हमसे ना, अरे आज की बात बता रहा हूं।
अब मैं, मैं बोल रहा हूं ना, आपका, आप बोल
अब एक बात सिर्फ कहता
अनुराग जी, अनुराग
चुके, अरे आप
हूं, आज की बात,
जी, अनुराग जी,
बोल चुके, आप बोल चुके।
आ, आज की बात।
अनुराग जी, एक जवाब ले ले, फिर तुरंत आ रही हूँ, प्रॉमिस।
आज राष्ट्रीय पार्टियों से लेकर क्षेत्रीय पार्टी तक सिर्फ एकमात्र भारतीय जनता पार्टी है जो परिवार की पार्टी नहीं रह गई है।
हाँ,
यह है देश के मन की बात।
अब मैं जवाब दे रहा हूं, है कि नहीं? अब है कि नहीं बता दे रहा हूं।
बाकी सब private limited, sons and daughters और कुछ नहीं, खत्म।
अब सुनो, अब सुन लो, सुन लो, सुन लो, अब सुन लो, इन, अब सुन लो, आ, आप चुप रहिए।
बोलिए मन की बात बोलिएगा।
इन्होंने कहा कि एकमात्र भारतीय जनता पार्टी, आप सुनिए, आप परेशान मत होइए।
ये सुबेरे मैं उस समय जब आपके साथ, अ, डिबेट में था, एक, एक बाकी और पूरा कर लो।
अब आप परेशान होने लगे। अब आपको परिवार बता रहा हूं, अभी अभी बता रहा हूं परिवार।
अरे परेशान आप दिखाई पड़ रहे हैं मान्यवर, नृत्य शैली में आप बोल रहे हैं, हाथ वाथ हिला हिला के, जैसे कोई नाट्य नृत्य कर रहे हो, नाट्य नाटिका कर रहे हो।
प्रभु रुकिए, ऐसे ऐसे नहीं चलेगा। अभी बैठिए, अब मैं बता रहा हूं। अब इनका परिवार सुन लीजिए, इनका
दोनों लोग लखनऊ से रिश्ता रखते हैं थोड़ा
बोलिए बोलिए
परिवार क्या है?
सा असर पड़ेगा।
बोलिए।
इनका परिवार वो है राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह, वो परिवार में नहीं आते हैं। पूरा सिंधिया परिवार ले लिया।
पंकज सिंह पार्टी चलाते हैं क्या?
बुआ सुन लीजिए, मैं अपनी बात कर, क्यों, क्यों, क्यों नहीं भाई, एमएलए है ना, एमएलए क्या होता है, एमएलए क्या होता है?
पंकज सिंह पार्टी चलाते हैं, पार्टी चलाते हैं।
एमएलए पार्टी चलाता है।
अच्छा, पूरा, पूरा, पूरा नोएडा नहीं
आप कभी पार्टी अध्यक्ष बन सकते हैं?
क्या?
चलाएँगे। अब मेरी बात सुन।